आज की स्थिती में हमें देश को लॉकडाउन से बचाना है मैं राज्यों से भी अनुरोद करूंगा कि वो लॉकडाउन को अंतिम विकल्प के रूप में ही इस्तेमाल करें लॉकडाउन से बचने की भरपूर कोशिश करनी है और माइक्रो कंटेंडमेंट जोन पर ही ध्यान के इंद्रित करना है हम अपनी अर्थववस्ता की सहेद भी सुधारेंगे साथ्यों हमारे सास्त्रों में कहा गया है प्याज्यम न धैरियम विदुरे अपिकाले अर्थात कठीन से कठीन समय में भी हमें धैरिय नहीं खोना चाहिए किसी भी परिश्तिती से निपटने के लिए हम सही निर्णय ले सही दिशा में प्रहास करें तब ही हम विजय हासिल कर सकते हैं इसी मंत्र को सामने रखकर आज देश दिन रात काम कर रहा है इस बार कोरोना संकट में देश के अनेक हिस्से में ऑक्सिजन की डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ी है इस विशे पर तेजी से और पूरी संवेदन सिल्टा के साथ काम किया जा रहा है केंद्र सरकार, राज्य सरकारे, प्राइवेट सेक्टर, सभी की पूरी कोशिश है कि हर जरुरत मन को ऑक्सिजन मिले ऑक्सिजन प्रोडक्शन और सप्लाई को बढ़ाने के लिए भी कई स्तरों पर उपाई किये जा रहे हैं राज्यों में नए ऑक्सिजन प्लांट्स हो, एक लाग नए सिलिंडर पहुँचाने हो और द्योगी इकाईयों में इस्तिमाल हो रही ऑक्सिजन का मेडिकल इस्तिमाल हो ऑक्सिजन रेल हो, हर प्रयास किया जा रहा है साथियों, इस बार जैसे ही कोरोना के केस बढ़े, देश के फार्मा सेक्टर ने दवाईयों का उत्पादन और बढ़ा दिया है आज जन्वरी फर्वरी की तुलना में देश में कई गुना ज्यादा दवाईयों का प्रोडक्शन हो रहा है इसे अभी और तेज किया जा रहा है कल भी मेरी देश की फार्मा इंडस्टरी के बड़े जो प्रमुख लोग हैं, उसके जैस्पर्ट लोग हैं उनसे बहुत लंबी चर्चा हुई है प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए हर तरीके से दवाई कंपनियां की मदर ली जा रहे हैं हम सोगभाग्य साली हैं कि हमारे देश के पास इतना बड़ा मजबूत फार्मा सेक्टर है जो बहुत अच्छी और तेजी से दवाईया बनाता है इसके साथ ही अस्पतालों में बेड की संख्या को बढ़ाने का भी काम तेजी से चल रहा है कुछ शहरों में ज़्यादा निमान को देखते हुए विशेश और विशाल कोविर होस्पिटल बनाए जा रहे हैं ज़ झाल रहे हैं